हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो इस वड़ों में आपको हताने वाले हैं कि अगर ओपो मोवाइल में आप ओपन नहीं हो रहा है नाट ओपनिंग वाली प्रॉलम आ रही है तो कैसे फिक्स करें तो अगर आप चैनल पर पहली बाहर आए हैं तो आती हैं तो दोस्तों आपको इस सेटिंग पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद ऊपर ओप्सन मिलेगा एप मेनेजमेंट या मैनेज एप का इस वाले ओप्सन पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सभी एप यहां पर आ जाएंगे अब जो एप ओपन नहीं हो रहा है उस app पे आपको click करना है click करने के बाद सबसे पहले तो आपको यहां पर force stop का option मिलेगा मैं आपको दिखाता हूँ दुसरे app पे click करके जैसे कि यहां पर A हो गया देखिए force stop का जो option है force stop पे click करना है फिर आपको force stop कर देना है इतना करने के बाद आपको थोड़ा नीची आना है या उपर या आपको फोन में option मिलेगा storage, usage या storage नाम का तो आपको इस वाले option पे click कर देना है click करने के बाद clear data पे click करना है फिर आपको ok कर देना है इतना करने के बाद बैक आते हैं mobile के home screen पे अब देखिए अगर setting में जाने के बाद यहाँ पर आप बाला option आपके phone में नहीं मिलेगा तो आप क्या करना सबसे उपर search बार में click करके आप लिखेंगे तो यहाँ पर थोड़ा नीचे उपर आएंगे तो यहाँ पर एक option मिलेगा app management या apps नाम से इस option पर आप click करके check करना आप यहाँ पर आ जाएंगे यहाँ से आप clear data कर सकते हैं फिर guys home screen पर आना है और अपने mobile को एक बार switch off करके switch on करना है या reboot या restart भी कर सकते हैं फिर app को open करना 100% open हो जाएगा अगर फिर भी open ना हो तो फिर क्या करना है settings में जाना है फिर आपको आ जाना है थोड़ा नीचे और यहाँ पर जैसे थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको एक option मिलेगा system settings नाम का या फिर additional setting तो इस वाले setting पर click कर देना है click करने के बाद सबसे नीचे आना है backup and reset पर click करना है फिर आपको reset phone का option मिलेगा इस पर click करना है तो यहाँ पर reset all setting या reset system settings only का option मिलेगा आपको reset all setting या reset system setting पर click करके system setting को reset कर देना है इससे कोई भी data delete नहीं होगा लेकिन आपके phone में जो problem में 100% सही हो जाएगी आप चाहें तो setting में जाने के बाद उपर search box में click करके लिखेंगे reset तो आपको यह setting यहाँ पर भी मिल जाएगी reset all settings या reset system setting आप इस पर click करके यहाँ से भी आप कर सकते हैं फिर आपका जो Ipreg 100% उपन हो जाएगा तो आज की डूम बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू